किसान भाइयों, राम राम, जय जवान, जय किसान। किसान भाइयों, Raju bhaiya के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? हम आशा करते हैं आप लोग खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। किसान भाइयों, आज लहसुन के बाज़ार में क्या कुछ भाव बना है, पूरे भारत में लहसुन का भाव क्या कुछ चल रहा है, किसान भाइयों आज इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि पूरे भारत में लहसुन का जो भाव है, क्या भाव चल रहा है और क्या कुछ बाज़ार बनेगा और आगे क्या लहसुन के भाव में इतनी तेज़ी रहेगी या रेट में कुछ उतार चढ़ाव आएगा। तो लहसुन इस समय जो भाव इसका है ठीक ठाक है, लेकिन मैं आपको बता दूँ किसान भाइयों, अभी एक हफ्ते के पहले की बात करें तो लहसुन के भाव में अचानक इतनी तेज़ी, इतना उछाल मार चुका था, ऐसे लगता था कि लहसुन थोक भाव में 400 प्रति किलो के हिसाब से बिकेगा, लेकिन बिकना शुरू भी हो गया था। थोक भाव में 250 से लेकर 300 रुपये तक लहसुन होलसेल भाव में बिकना शुरू हो गया था। लेकिन अचानक लहसुन में इतनी गिरावट क्यों आई? एकदम से 50-60 रुपये किलो के हिसाब से एकदम से भाव टूट चुका और टूट गया है। तो इसमें कहीं न कहीं कुछ कारण है। तो कारण ये है, जो बाहर लहसुन एक्सपोर्ट होता था, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जो लहसुन की कैप्सूल गोलियाँ बनती हैं, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जिस जहाँ दवाइयाँ बनती हैं, वहाँ लहसुन की ज़्यादा मांग और खपत होती है। और बाहर विदेशों में भी लहसुन का एक्सपोर्ट होता है, जहाँ इसकी दवाइयाँ बनती हैं और काफ़ी चीज़ों में काम आती हैं और लोग इसको एक आयुर्वेद समझ के समझ के इसको यूज करते हैं और इसमें कई सौ से ज़्यादा औषधि प्रदान मिलता है और औषधि के रूप में काम करता है। इसलिए लहसुन का जो मांग था काफ़ी तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा था। सरकार ने जो बाहर निर्यात होता था, उस पर रोक लगा चुका है, कम मात्रा में लहसुन भेज रहा है, ताकि अपने भारत में लहसुन का जो भाव है थोड़ा टूट जाए और थोड़ा सा राहत मिले। तो मैं आप बता दूँ, इस समय जो भाव है ठीक ठाक है, किसान भाइयों को लाभ मिल रहा है, व्यापारी भाई अच्छा पैसा बना रहे हैं, किसान भाई बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, लेकिन मैं बता दूँ, व्यापारी भाई, आड़ती भाई पैसा तो बना रहे हैं और ऐसी तरह बनता जाएगा उनको, लेकिन किसान भाइयों को उतना लाभ, उतना भाव नहीं मिल पा रहा जितना कि मार्केट में इसका भाव है। तो मैं आप बता दूँ, लहसुन की वैरायटियाँ हैं, जो लहसुन क्वालिटी है, कई जगह से आ रही हैं और जो एमपी का लहसुन है, इस समय पूरे भारत में एमपी का लहसुन छाया हुआ है। और मैं इसकी अगर होलसेल की बात करूँ, जो एमपी का लहसुन है होलसेल भाव में एक सौ बीस रुपये से लेकर दो सौ तीस रुपये किलो के भाव में पूरे भारत में होलसेल भाव में एमपी का लहसुन बिक रहा है। जैसा जैसा वैरायटी है, जैसी जैसी क्वालिटी है, अगर मैं बढ़िया क्वालिटी के दाना की बात करूँ तो जो उसका भाव है, एमपी का लहसुन आप मेरे वीडियो में देख रहे हैं, दो सौ तीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से होलसेल भाव में बिका है। और जो ये मोटा लहसुन देख रहे हैं, जो मोटा लहसुन चाइना का लहसुन है, इसका भाव दो सौ चालीस रुपये, दो सौ तीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से होलसेल भाव में ये मोटा दाना बिका हुआ जो चाइना का लहसुन है। और जो देसी लहसुन है, एमपी का लहसुन आ रहा है, इसकी बात करूँ जो बारीक दाना है, एक सौ बीस रुपये से लेकर दो सौ तीस रुपये किलो प्रति किलो के हिसाब से इसका भाव पूरे भारत में है। और जो मार्केट में बिक रहा है, जो मार्केट में जो फुटकर भाव बिक रहा है, वो तीन सौ लेकर साढ़े तीन सौ रुपया किलो मार्केट में फुटकर भाव बिक रहा है। जैसे लोग सौ ग्राम, पचास ग्राम, एक पाइया, आधा किलो के हिसाब से बाज़ार में जो रिटेल विक्रेता है, जो रिटेल के भाव में बेचते हैं, वो तीन सौ से लेकर साढ़े तीन सौ के हिसाब से पूरे भारत में लहसुन का भाव बना हुआ है। और फ़िलहाल अभी कुछ दिन तक भाव ऐसे बना रहेगा, लेकिन मैं बता दूँ, पंद्रह से बीस दिन के अंदर लहसुन का भाव टूट जाएगा। जो लहसुन का भाव इसमें ढाई सौ है वो डेढ़ सौ आ जाएगा। जो डेढ़ सौ है वो सत्तर अस्सी रुपये प्रति किलो के हिसाब से लहसुन बिकने वाला है, क्योंकि नया लहसुन भी तैयार हो चुका है और जल्द ही जैसे मार्केट में नया लहसुन आएगा, पुराने के भाव एकदम से गिर जाएगा। तो किसान भाइयों, अगर आपके पास लहसुन है, भाव बना हुआ है, आप चाहें तो अच्छे दामों में अभी इसको निकाल सकते हो, नहीं तो पुराना लहसुन है, उग जाएगा और जैसे उगना शुरू हो जाएगा, उसका भाव आपको अच्छे भाव में नहीं मिलेगा और आपको रेट नहीं मिलेगा। तो आपको कहीं ना कहीं आपको पछतावा होगा कि हमने क्यों नहीं निकाला। किसान भाइयों, लहसुन को निकालें और अच्छे दामों में बेचें बेचें इसको और समय समय पे आप इसका प्रॉफिट लें समय समय पे लाभ लें। तो किसान भाइयों, सभी एमपी किसान भाइयों को, जितने भी लहसुन के व्यापारी हैं, जितने भी किसान भाई हमारा वीडियो देख रहे हैं तो सभी को राजू भैया की तरफ़ से नमस्कार। और इसी तरह आपको लहसुन की जानकारी मैं देता रहूँगा और आपके समक्ष नए नए वीडियो लेके हाजिर रहूँगा। तो किसान भाइयों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो नया वीडियो आता है सबसे पहले आपके पास पहुँचे और इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। तो जो लहसुन का बाज़ार है अभी इस बना हुआ है तो बार बार मैं यही कह रहा हूँ किसान भाइयों, अगर आपके पास फ़सल है, इसका आपका स्टॉक है तो धीरे धीरे आप माल निकाल के आप इसका प्रॉफिट ले सकते हो। तो नमस्कार, बाय बाय, जय जवान।